जैमा काली दोस्तों दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल में अगर आप करना चाहते हैं अपने किसी प्रेमी को वश में जी हाँ अगर आप अपने पती को या अपने प्रेमी को वश में करना चाहते हैं तो ये आपके लिए हम लेकर आएं कैसा अचूक वशी करन जिससे क आपके पती आपकी हर बात मानेंगे आप दोनों के बीच में आ रही समस्या का समाधान करने के लिए आप इस उपाय को जरूर करके देखें गुरू जी ने अपने भक्तों के लिए इस उपाय को बनाया है और अपने सभी यूट्यूब के दर्शकों को आज हम ये अपना उप और निंगू के उल्टी तरफ आपको लिख देना है याने कि दूसरी तरफ आपको लिखना है अपने प्रेमी का नाम जैसे कि अगर आपने यहां लिखा है तो इसके ठीक नीचे इस तरफ आपको लिखना होगा अपने प्रेमी या पती का नाम और इन दोनों नामों के बीच में आपको लगाना है यहां पर एक प्लस का साइन, इस तरह से एक प्लस का साइन आपको यहां पर बनाना होगा, इसे बनाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है नीम्बू के अंदर आपको लॉंग लगानी है, नीम्बू के अंदर लॉंग से पहले दोस्तों आपको क्या करना है कि क्योंकि लॉंग नरम होती है तो वो नीमभू के अंदर नहीं जाएगी इसलिए आपको नीमभू पर पहले ही नौद बार चेट करने होंगे इस तरह से आप नीमभू में चेट कर दीजिए और उसके बाद आप इसका उप्योग कर सकते हैं इसे लॉंग इसमें आसानी से चली जाएगी और आप जब भी जैसे ही इसके अंदर लॉंग का इस्तमाल करेंगे तो आपको क्या करना है आपको एक मंत्र बोलना है ओम काम देवाय वश्यम कुरू कुरू स्वाहा हर लॉंग को लगाते लगाते आपको बोलते जाना है ओम काम देवयाय वश्याय कुरू कुरू स्वाहा इस मंतर का उचारण करते जाना है और लॉंग इसके अंदर लगाते जाना है इस तरह से जब इसमें सब लॉंग लग जाएगी तो आपको इसे ले जाकर बेहते हुए पानी में डाल देना है जी हाँ दोस्तों आपके घर के पास कोई भी साफ पानी का बेहता हुआ स्रोथ हो तो आपको यह नीमू ले जाकर वहां पर टाल देना है और दोस्तों वहां पर भी खड़े उकर आपको प्रातना करनी है कि आपका प्रेमी या आपकी पत्नी या आपके पती जिसके लिए भी आपने इसका उप्योग किया है वो आपसे बे इंतहाम प्यार करने लग जाएं आपसे मौबबत हो जाएं उन्हें और दोस्तों आप इस उपाई को जरूर कीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही जल्दी काम करता है और आपको इसका लाब तुरंत मिलेगा तो दोस्तों धन्यवाद आपका आपने हमारा वीडियो देखा मिलते हैं अगले वीडियो में